Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं पाचन तंत्र के अंतर्गत संपूर्ण आहार नाल, मुख गुहा यानी कि ब्यूकल कैविटी से लेकर बड़ी आंत तक सभी अंगों का क्या कार्य है, कौन कौन सा एंजाइम होता है जो भोजन को पचाने में सहायक होता है, एंड जैसे कि मुख गुहा, ग्रसनी, ग्रासनली, अमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, इन सब के बारे में वो वेरी इंपॉर्टेंट चीजें जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वही चीज बताए जाएंगे। बहुत सारा डिटेल में नहीं बताऊंगी दोस्तों। एंड दोस्तों, इसके फर्स्ट वीडियो में मैं पाचन क्या है और पाचन के कितने चरण होते हैं, जैसे कि अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण और बहिष्करण के बारे में बताया है। उस वीडियो को चैनल के एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी competitive exams, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन किसी भी स्टेट का कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से ज्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर के एमसीक्यू पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं पाचन तंत्र के अंतर्गत मुख गुहा, ग्रसनी, ग्रासनली, अमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, इन सब का क्या काम है। यानी जो हम भोजन ग्रहण करते हैं वो मुख गुहा से लेकर बड़ी आंत तक कैसे कैसे यात्रा करता है और किससे किससे मिलता है, कौन कौन सा इसको पचाने में सहायता करता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों मुख गुहा की, यानी ब्यूकल कैविटी की। जैसे कि दोस्तों जो भी हम भोजन लेते हैं उसका 4 से 5% पाचन हमारे मुख में हो जाता है और पाचन का प्रारंभ भी मुख से ही होता है। कई बार एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि पाचन का प्रारंभ कहाँ होता है, मुख से, और पूर्ण रूप से पाचन छोटी आंत में होता है। और जो मुख के अंदर ग्रंथियां होती हैं, जैसे कि लार ग्रंथियां, Calivery glands होती हैं, वो भोजन को रासायनिक पाचन में सहायक होती है। जो भोजन में टायलिन एंजाइम होता है वह भोजन को क्या करता है, जो मुख में टायलिन एंजाइम होता है वह भोजन को रासायनिक पाचन में सहायक करता है। जैसे कि दोस्तों लार ग्रंथि में, लार ग्रंथि के बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊंगी। जैसे कि लार ग्रंथियों में तीन प्रकार की लार ग्रंथियां पाई जाती हैं, parotid gland, submandibular gland, sublingual gland. इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी। जैसा कि दोस्तों हमारे मुख में लार ग्रंथियों से दो एंजाइम निकलता है, टायलिन और लाइसोजाइम। ठीक है, तो हमारे मुख में कौन कौन से एंजाइम होते हैं? टायलिन और लाइसोजाइम। टायलिन जो होता है वह भोजन का रासायनिक पाचन में सहायक करता है। जैसे कि टायलिन जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, यानी कि स्टार्च यानी कार्बोहाइड्रेट को माल्टोज में बदलता है। ठीक है, इसको सैलिवरी एमाइलेज भी बोला जाता है। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि अग्नाशय में एमाइलेज जो होता है वह कार्बोहाइड्रेट को पचाने में काम करता है और टायलिन भी कार्बोहाइड्रेट को पचाने में काम करता है, इसलिए इसको सैलिवरी एमाइलेज भी कहा जाता है, ध्यान में रखिएगा। और एक और एंजाइम पाया जाता है मुख में, लाइसोजाइम। लाइसोजाइम क्या करता है? भोज्य पदार्थों के साथ आए हुए हानिकारक जीवाणुओं को मारने का काम करता है। ठीक है, जैसे कि आंसू, जल, पसीना में लाइसोजाइम पाया जाता है। और इसमें म्यूकस पाया जाता है दोस्तों लार में, जो चिपचिपा पदार्थ होता है, जो चिकनाहट देता है भोजन को, ताकि भोजन आगे बढ़ सके। और जल होता है जो भोजन को गीला बना करके रखता है। एंड दोस्तों जो दांत और जिह्वा होते हैं वो मुख गुहा के अंदर यांत्रिक पाचन का करने में सहायक होते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना यह है कि जो हमारे अंदर टायलिन एंजाइम होता है, लार ग्रंथियों से निकलने वाले जो एंजाइम होते हैं वह रसायन भोजन को रासायनिक पाचन में सहायक होते हैं। और जो हमारे दांत और जिह्वा होता है वह मुख गुहा के अंदर यांत्रिक पाचन का सहायक करते हैं, यांत्रिक पाचन में सहायक करते हैं, इसको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों मुख में इतनी सारी क्रिया होती है। हमारा भोजन टायलिन एंजाइम से मिलता है, जो टायलिन कार्बोहाइड्रेट का स्टार्च को माल्टोज में बदल देता है। ठीक है, उसके बाद मुख के बाद जाता है भोजन कहाँ पे दोस्तों? मुख के बाद जाता है भोजन कहाँ पे? ग्रास ग्रसनी में, Pharynx में, Pharynx में। मुख के तुरंत बाद जो Pharynx में श्वास नली, श्वास और भोजन दोनों जाते हैं दोस्तों। अब Pharynx से ही हमारा भोजन ग्रास नली में और हमारा जो वायु होता है, जो सांस होती है, वह श्वास नली में जाता है। यहाँ यहीं पे एपिग्लोटिस होता है, जो जब हम भोजन करते हैं तो जो एपिग्लोटिस होता है श्वास नली को ढक देता है और भोजन भोजन नली में जाता है। और जब हम श्वास लेते हैं तो जो एपिग्लोटिस होता है वह भोजन नली को ढक देता है और हमारा श्वास श्वास नली में जाता है। यही से एक दूसरे में जाते हैं। तो Pharynx मुख्य गुहा का पिछला भाग होता है, भोजन निगलने व श्वास लेने के लिए यह समान मार्ग होता है। फिर उसके बाद जाता है ग्रास नली में, यानी आइसोफेगस में। इसका वैज्ञानिक नाम है आइसोफेगस। इसको ग्यूलेट पाइप भी बोला जाता है, ग्रास नली को ग्यूलेट पाइप भी बोला जाता है, ध्यान में रखिएगा। यह 22 से 25 सेंटीमीटर लंबा यानी 10 इंच होता है। यह उपास्थि यानी कार्टिलेज का बना होता है, जिसमें लचीलापन पाई जाती है और मुख गुहा को अमाशय से जोड़ता है। यह कहाँ से जोड़ता है? ग्रास नली के द्वारा ही भोजन खिसक खिसक करके जाता है अमाशय यानी Stomach में। ठीक है, तो ग्रास नली को मुख गुहा को अमाशय से जोड़ती है, इससे होकर भोजन अमाशय में पहुंचता है।
फिर भोजन का यहाँ पे दोस्तों ग्रास नली में आइसोफेगस में कोई पाचन नहीं होता है, क्योंकि कोई पाचन ग्रंथियां इसमें नहीं पाई जाती हैं, परंतु छोटी छोटी श्लेष्मा ग्रंथियां, चिपचिपा पदार्थ, म्यूसिन होता है ग्रास नली में, इसी के कारण भोजन गले में चिपकता नहीं है। और दोस्तों ग्रास नली में क्रमानुकुंचन होता है, जिसके कारण जो भोजन होता है आगे बढ़ जा बढ़ता है और आमाशय में चला जाता है। और फिर नेक्स्ट आता है आमाशय यानी स्टोमच। स्टोमच दोस्तों आमाशय जो है वह 30 सेंटीमीटर एक थैलीनुमा रचना है। आमाशय के तीन भाग होते हैं, कार्डियक, फंडिक, पाइलोरिक। ठीक है, कार्डियक एक कपाट है, पाइलोरिक भी एक कपाट है। कार्डियक जो होता है वह भोजन नली से, जो ग्रास नली होता है, आइसोफेगस होता है, तो भोजन जो है भोजन नली से, ग्रास नली से आमाशय में आता है, ठीक है, और वापस ग्रास नली में नहीं जाने देता है। एंड जो पाइलोरिक कपाट होता है वहां से भोजन आमाशय से छोटी आंत में जाता है, ठीक है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। और यहीं पे आमाशय में भोजन जब जाता है तो भोजन से मुलाकात होता है जठर ग्रंथि से निकलने वाले HCl और जठर रस से, ठीक है। गैस्ट्रिक ग्लैंड यानी जठर ग्रंथि होता है आमाशय में, जिससे HCl स्रावित होता है और गैस जिससे दोस्तों गैस्ट्रिक जूस यानी जठर रस स्रावित होता है। और यह जठर रस रंगहीन अम्लीय तरल होता है और जठर रस यानी गैस्ट्रिक जूस का पीएच मान जीरो दशमलव नौ से एक दशमलव पांच होता है। एंड दोस्तों इसी गैस्ट्रिक जूस यानी कि जठर रस से HCl और एंजाइम निकलते हैं। HCl जो होता है वह इसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं, एक दशमलव चार परसेंट पाया जाता है। और जो एंजाइम्स होता है निन्यानवे दशमलव छह परसेंट पाया जाता है। HCl जो होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड बहुत ही गर्म होता है दोस्तों, यदि आप ये बाहर रहेगा तो अपनी त्वचा पर रखेंगे तो तुरंत त्वचा जल जाएगा, एकदम तेजाब से भी जहरीला होता है, गर्म होता है। तो HCl जो होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, यह भोजन के साथ आए हुए जहरीले पदार्थों, कीटाणुओं तथा कंकड़ पत्थर को जलाकर नष्ट कर देता है तथा निष्क्रिय एंजाइम सबको सक्रिय एंजाइम में बदल देता है, ठीक है। एंड एंजाइम कौन कौन से पाए जाते हैं इसमें आमाशय में जठर रस निकलने वाले एंजाइम में pepsin, rennin, gastric lipase and mucin पाया जाता है। पेप्सिन जो होता है दोस्तों वह HCl की उपस्थिति में प्रोटीन से संबंधित भोज्य पदार्थों पर क्रिया करके उसे पेप्टोन में बदलता है। और जो रेनिन होता है वह दूध को कैसीन में बदल देता है। और जो गैस्ट्रिक लाइपेज होता है वह कम मात्रा में उपस्थित होता है। जो गैस्ट्रिक लाइपेज होता है वह फैट्स या, यानी लिपिड्स को पचाता है, और जो म्यूसिन होता है वो अमाशय की आंतरिक दीवारों पर परत बना करके HCl के प्रभाव से अमाशय की दीवारों की रक्षा करती है। नहीं तो HCl अमाशय की दीवार को नष्ट कर सकता है, काट सकता है। दोस्तों जो रेनिन होता है ना, वह नवजात शिशु में पाया जाता है। यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है। दोस्तों जो आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है तथा प्रोटीन व वसा के पाचन की यहाँ पे शुरुआत होती है। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि प्रोटीन व वसा के पाचन का शुरुआत कहाँ होता है, तो आमाशय से, ठीक है, Stomach से। अब दोस्तों आमाशय में ये सभी क्रिया हो गया तो आमाशय में पचे हुए भोजन को काइम कहा जाता है। जो आमाशय में पचे हुए भोजन को क्या कहा जाता है, काइम कहा जाता है। फिर यह भोजन चला जाता है कहाँ पे, पाइलोरिक कपाट के रास्ते छोटी आंत में। अब बात करते हैं छोटी आंत में कैसे पाचन होता है। जैसे कि दोस्तों छोटी आंत यानी कि small_Intestine, भोजन का पूर्ण पाचन व अवशोषण, ठीक है, भोजन पदार्थों का पूर्ण पाचन व अवशोषण क्या होता है, छोटी आंत में होता है। क्वेश्चन दो बनता है, भोजन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है, मुख से। और भोजन का पूर्ण पाचन व अवशोषण कहाँ होता है, छोटी आंत में, ठीक है। जबकि बड़ी आंत में कोई पाचन नहीं होता है, ये ध्यान में रखिएगा, क्योंकि बड़ी आंत में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है। तो दोस्तों छोटी आंत में आने के बाद कई एंजाइम में छोटी आंत के जो पहला भाग है, जैसे कि दोस्तों छोटी आंत में तीन भाग छोटी आंत का होता है, डेडुनम, जोजिनम और इलियम। डोडिनम को ग्रहणी भी बोला जाता है, यानी कि हिंदी में ग्रहणी, मध्यांत, शेषांत, ठीक है। तो जो छोटी आंत होता है इसकी लंबाई 6 मीटर लंबा होता है, यानी 22 फीट, और जो व्यास यानी चौड़ाई होता है वो 2.5 सेंटीमीटर होता है, ठीक है, 2.5 सेंटीमीटर होता है। और जो डेडुनम होता है यह छोटी आंत का पहला भाग है और 30 सेंटीमीटर लंबा होता है। और जेजुनम जो होता है 2.6 मीटर लंबा होता है, और जो शेषांत यानी इलियम होता है 3.6 मीटर लंबा होता है, यानी सबसे लंबा होता है इलियम। और जो डेडुनम होता है ये छोटी आंत का ऊपरी भाग होता है जो आमाशय से जुड़ा होता है। इसी, इसमें एक उभयनिष्ठ नलिका पाई जाती है जिसके माध्यम से अग्नाशयी रस और पित्त रस ग्रहणी में आकर मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों डेडुनम में ही हमारे अग्नाशय की नली और पित्त रस की नली जुड़ी होती है, ठीक है, जिससे आमाशय के जो भी एंजाइम है वो यहाँ पे आके भोजन को पचाते हैं, और जो पित्त रस के जितने भी एंजाइम हैं यहाँ पे आकर पचाते हैं। तो कैसे पचाते हैं आगे देखेंगे। और देखेंगे जैसा कि दोस्तों यह अंग्रेजी की यू अक्षर की तरह मुड़ी हुई रचना है। ग्रहणी की दीवार पर ब्रूनर्स ग्लैंड पाई जाती है। ग्रहणी की दीवार पर क्या पाया जाता है? ब्रूनर्स ग्लैंड पाई जाती है, ठीक है। एंड दूसरा पार्ट होता है छोटी आंत का जेजुनम, दो दो दशमलव छह मीटर लंबा होता है। और तीसरा होता है इलियम, तीन दशमलव छह मीटर, जो सबसे लंबा होता है। और छोटी आंत से भोजन बड़ी आंत में इलियम के रास्ते जाती है, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों जो डेडुनम होता है, पहला पार्ट होता है तीस सेंटीमीटर ये लंबा होता है। यह यानी कि जेडुनम को ग्रहणी भी कहते हैं। और ग्रहणी में दो मुख्य पाचक रस आकर मिलते हैं। कौन कौन से पाचक रस आकर मिलते हैं दोस्तों? यहाँ पे पित्त रस की नली जुड़ी रहती है, अग्नाशयी रस से यानी Pancreas की नली जुड़ी होती है। तो पित्त रस से जो भी स्रावित होता है वो यहाँ पे मिलता है। अग्नाशय यानी कि Pancreas से जो भी पैंक्रियाटिक रस यानी कि अग्नाशयी रस यहाँ पे मिलता है। तो सबसे पहले देखेंगे पित्त रस। पित्त रस की नली यहाँ पे जुड़ा होता है। जैसे कि दोस्तों पित्त रस में कोई एंजाइम नहीं होता है, इसको बाइल डक्ट कहते हैं। जैसे कि पित्त रस यानी बाइल डक्ट क्या करता है, फैट्स को पचाने में मदद करता है और नमक की मात्रा को कम करता है। पित्त रस वसा को जल में घुलनशील बनाती है और इस क्रिया को इमल्सीकरण कहते हैं, यानी अमाशय से आने वाली अम्लीयता को कम करता है यह, ठीक है। अमाशय में पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज जितनी भी होती है अम्ल, ज्यादा अम्लीय होता है, उस सबको यहाँ पे कम करता है, अर्थात इसके द्वारा वसा का इमल्सीकरण होता है। और उसके बाद और कौन सा रस मिलता है यहाँ पे डोडिनम में यानी ग्रहणी में अग्नाशयी नली जुड़ी होती है यानी पैंक्रियाटिक नली। तो अग्नाशयी रस यहाँ पे आके मिलता है। तो कौन कौन से अग्नाशयी रस यहाँ पे आके मिलता है दोस्तों? Amylase, lipase, trypsin, protease, phospholipase, esterase, इतने सारे एंजाइम्स आकर के यहाँ पे मिलते हैं। तो एमाइलेज जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में यानी माल्टोज में बदलता है। एंड जो लाइपेज होता है वह बाइल के साथ यानी कि पित्त रस के साथ मिलकर के फैट यानी वसा को पचाने में मदद करता है, यानी वसा को फैटी एसिड और ग्लिसरीन में परिवर्तित कर देता है। और जो ट्रिप्सिन होता है वो गैस्ट्रिक जूस यानी जठर रस के साथ मिलकर के प्रोटीन को पचाने में मदद करता है, यानी प्रोटीन को अमीनो एसिड में तथा प्रोटीन को यानी पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड में बदलता है। और जो प्रोटीज होता है वह प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। जो फास्फोलाइपेज होता है वह फास्फोलिपिड्स से वसीय अम्ल को अलग कर देता है। और जो एस्टरेज होता है वह कोलेस्ट्रॉल को अलग करता है।
फिर इतने सारे एंजाइमों से मिलने के बाद अग्नाशयी रस और पित्त रस से पाचन हो करके यह आगे बढ़ता है, यानी कि छोटी आंत में ही यह अग्नाशयी रस और पित्त रस मिलते हैं डोडुनम में यानी ग्रहणी में। फिर इसके आगे बढ़ने पर छोटी आंत में जो ब्रूनर्स ग्लैंड होते हैं उस ग्लैंड से आंत्र रस स्रावित होता है, जो क्षारीय होता है, जिसका पीएच मान सात दशमलव पाँच से आठ दशमलव पाँच होता है। यह आंत्र रस यानी इंटेस्टाइनल जूस जो होता है, जिसे सीकस इंट्रिकस भी बोला जाता है, दो लीटर प्रतिदिन स्रावित होता है। एंड दोस्तों ये रस भोजन को पूर्णतः पूर्ण रूप से पचाते हैं। इसमें होता है इरेप्सिन। इरेप्सिन जो होता है वह प्रोटीन को अमीनो एसिड में अर्थात अग्नाशय रस से बने हुए पॉलीपेप्टाइन को अमीनो एसिड में बदलता है। और दोस्तों इसके अतिरिक्त तीन एंजाइम जो होते हैं वो कार्बोहाइड्रेट को पचाने में मदद करते हैं, जिससे स्टार वे स्टार्च को यानी कार्बोहाइड्रेट को डाइसेकेराइड से मोनोसेकेराइड्स में परिवर्तित करते हैं। इसमें होता है लैक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज, इन्वर्टेज। जो लैक्टोज होता है वह लैक्टोज को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है एंड जो सुक्रोज होता है वह सुक्रोज को ग्लूकोज में यानी फ्रैक्टोज में यानी साधारण शर्करा को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। एंड जो माल्टोज होता है वह माल माल्टेज होता है वो माल्टोज को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। और जो इन्वर्टेज होता है यह कैक शुगर यानी कि चीनी को पचाता है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है, वहाँ वसा और फैट का पाचन होता है, दूध का पाचन होता है। फिर छोटी आंत में आने पर डेडुनम में मिलता है अग्नाशयी रस, पित्त रस, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा सभी का पाचन होता है। फिर आकर के छोटी आंत में छोटी आंत के जो रस स्रावित होते हैं उसमें erepsin, lactose, sucrose, maltose, invertase यह भोजन को पूर्ण रूप से पचा देते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है वह पचे हुए भोज्य पदार्थों का अवशोषण होता है, यानी कि भोजन का पूर्ण पाचन व पूर्ण अवशोषण कहाँ पे संपन्न होता है? छोटी आंत में।
जैसा कि दोस्तों मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ कि छोटी आंत में घाटी नुमा आकृति होती है, उसे विलाई कहते हैं, जहाँ पर कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन पचता है तथा यहाँ पे एक अच्छी वाहिनियां होती है जिसे लैक्टियल्स बोलते हैं। यह वसी अम्ल तथा ग्लिसरॉल का अवशोषण करते हैं, ठीक है, और यह फैट्स को पचाते हैं। और वसी अम्ल तथा ग्लिसरॉल मिलकर इमल्सीकृत वसा बनाते हैं जिसे काइल कहते हैं। और भोजन के पचाने के बाद जो पचा हुआ पदार्थ होता है, बचा हुआ पदार्थ होता है, वो अंत में इलियम के रास्ते बड़ी आंत में पहुंचता है, ठीक है। और जो विलाई होती हैं दोस्तों उसको रसांकुर कहते हैं और रक्त वाहिनियां और रक्त लसिका वाहिनियां इसमें पाई जाती हैं जो भोजन के अवशोषण करती हैं। और लास्ट में जो बचा हुआ पदार्थ होता है, भोजन पदार्थ होता है, वो इलियम के रास्ते बड़ी आंत में चला जाता है और बड़ी आंत में जाकर के भोजन जो है बड़ी आंत में, बड़ी आंत जो होता है वो एक से डेढ़ मीटर लंबा होता है और चौड़ा जो होता है वह चार से सात सेंटीमीटर यानी कि ढाई इंच होता है। दोस्तों बड़ी आंत में जल व खनिज लवणों का अवशोषण होता है। बड़ी आंत में जल व खनिज लवणों का अवशोषण होता है। और बड़ी आंत के कितने भाग होते हैं? सीकम, कोलन, मलाशय, तीन भाग होते हैं। और इन सब के बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊंगी बड़ी आंत पर, तो विस्तृत रूप से बताऊंगी दोस्तों। जैसे कि दोस्तों मनुष्य में सीकम से एक मुड़ी और कुंडलित लगभग कुंडलित लगभग दो इंच लंबी रचना होती है, जैसे कि चित्र में दिख रहा है। जैसे कि बड़ी आंत के तीन भाग होते हैं, सीकम, कोलन, मलाशय यानी रेक्टम। तो सीकम की जो नीचे है एक पूंछ की तरह है, इसे वर्मी फार्म या अपेंडिक्स बोला जाता है, दो इंच लंबा होता है। यह वर्मी फार्म अपेंडिक्स जो होता है यह निकलती है, यह पहले मनुष्यों में सेलुलोज के पाचन में मदद करती थी, अब यह एक अवशेषी अंग बन के रह गया है, ठीक है। अब कोलन, फिर मलाशय, मलाशय यानी रेक्टम, यानी कि भोजन का जो अवशोषण होता है वह ग्रहणी से ही प्रारंभ हो जाता है। ग्रहणी यानी छोटी आंत का पहला भाग जो होता है डोडिनम, उसी को ग्रहणी बोलते हैं। वहीं से जो ही भोजन छोटी आंत में आता है वहां से ही अवशोषण पहले भाग से ही प्रारंभ हो जाता है, यानी ग्रहणी से ही भोजन का अवशोषण प्रारंभ हो जाता है। और औषधियों व एल्कोहल का अवशोषण जो होता है वो आमाशय में होता है। और पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूर्ण रूप से अवशोषण होता है छोटी आंत में, यानी कि भोजन का पूर्ण पाचन भी और पूर्ण अवशोषण भी छोटी आंत में होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों जो बड़ी आंत है यानी कि जल तथा खनिज पदार्थों का अवशोषण बड़ी आंत में होता है, जिसके अंतर्गत पानी, नमक, ग्लूकोज को सोखना, जिससे कि शरीर में इसकी मात्रा संतुलित बना रहे, ठीक है। तो इतना अवशोषण हो गया। उसके बाद स्वांगीकरण होता है।
उसके बाद क्या होता है, स्वांगीकरण होता है, यानी कि पचे हुए भोज्य पदार्थों का शरीर के कोशिकाओं में उपयोग होना ही स्वांगीकरण होता है। उसके बाद फिर जो अवशिष्ट पदार्थ होता है, खराब पदार्थ होता है, वह रेक्टम के रास्ते, जो बड़ी आंत के तीन भाग होते हैं, सीकम, कोलन, मलाशय, मलाशय को ही रेक्टम बोला जाता है, रेक्टम के रास्ते वह बाहर निकल जाता है। इस प्रकार हमने पूरे पाचन तंत्र के प्रत्येक अंग के बारे में समझा। जैसे कि दोस्तों मनुष्यों में 9 से 10 लीटर प्रतिदिन तरल पदार्थों का अवशोषण होता है। कितना? 9 से 10 लीटर, जिसमें से 7.5 लीटर जल होता है और 1.5 लीटर पोषक पदार्थ विटामिन प्लस लवण होते हैं। और दोस्तों जो अवशोषण होता है वो 90% छोटी आंत में होता है और 10% अमाशय प्लस बड़ी आंत में होता है। तो दोस्तों ये हमने जाना पूरे पाचन तंत्र के अंतर्गत मुख गुहा से लेकर बड़ी आंत तक के सभी अंगों के बारे में, सभी अंगों के मुख्य मुख्य पार्टों के बारे में, मुख्य मुख्य एंजाइम्स के बारे में। I hope कि दोस्तों सभी पार्ट्स आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। I hope कि इससे जो भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा आप उसको अच्छी तरह से समझ गए होंगे। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जैसे कि आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, यकृत, अग्नाशय के विस्तृत यानी पूरी डिटेल में एक एक पार्ट के बारे में बताऊंगी जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। यकृत के सारे पार्ट, छोटी आंत के जितने भी टॉपिक्स छूटे हुए हैं इस पार्ट में, एंड अग्नाशय के जितने भी एंड अग्नाशय में जितने भी एंजाइम्स हैं, हार्मोन्स स्रावित होते हैं, जितने भी लैंगरहैंस की दीपिकाओं से जो स्रावित होते हैं, उन सभी के बारे में डिटेल में बताऊंगी दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिले, जिससे मैं आपके लिए डेली बेसिस पे इसी तरह वीडियोज बनाती रहूँ। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।